हेलो गाईज, विलकम टू अव्यान आईएस अकाडमी, मैं प्रग्या, आज आप लगों के सामने एक नई सीरीज लेकर आईँ, जो की है पेपर वन यूजी सी नेट की काफी स्थूदंस मुझसे आके पूछ रहते है मैं आप बड़ेजी वन की सीरीज कब स्चार्ट करोगे, कब हमारा पेपर 1 ऑनलाइन स्चार्ट होगा, तो finally guys, देखो तुम लोगों के आगे आगे आ गई है पेपर वन की सिरीज जिसकी मैं paper 1 की unit 1 उठा रही हूं आज वो है teaching aptitude teaching aptitude से हम लोग start करेंगे ठीक है थोड़ा सा brief कर देती हूं इसके बारे में teaching aptitude में से आपके 7 to 8 questions आते हैं पहले तो मैं paper 1 के बारे में थोड़ा सा brief कर देती हूं पेपर 1 क्या है ठीक है paper 1 UGC net का आपका paper 2 चाहे कुछ भी हो चाहे आपका commerce हो management हो economics हो political science हो no matter what your paper 2 is paper 1 आपका आता ही आता है and it is a compulsory paper ठीक है अब बात करते हैं कि इतने questions आते हैं पचास questions आते हैं ठीक है paper 1 50 questions का होता है हर question दो number का होता है इसका मतलब आपका जो paper 1 होता है वो होता है 100 marks का ठीक है paper 1 आपका 100 marks का होता है जिसमें negative marking नहीं होती paper 1 comprises of 50 questions ओके इसके अंदर negative marking नहीं होती कि इसका मतलब आपको 50 के 50 questions attempt करने हैं Got it? ठीक है? अब हम बात कर लेते हैं specifically teaching aptitude की कि teaching aptitude में से कितने questions आते हैं? teaching aptitude में से 7 से 8 questions आते हैं 7 to 8 questions आते हैं आपके teaching aptitude में से ठीक है? ऐसा क्यों? कि भाई हर unit में से जब 5-5 questions आने चाहिए क्योंकि 10 units हैं अपनी, तो teaching aptitude में से 7 to 8 questions क्यों आते हैं? इसका reason यह है guys क्योंकि teaching aptitude इस exam के बाद आप लोग या तो PhD में जाएंगे है ना, either you will enroll in PhD या फिर आप जाएंगे as a assistant professor कहीं ठीक है या तो आप आगे पढ़ाने ही जाएंगे इसलिए यह unit ना काफ़े important role play गड़ती है तुम लोगों को अगर cut-off विगेरा के बारे में जानना है ना, जैसे JRF क्या होता है, net की cut-off कितनी जाती है और कितना percent success होता है, जो भी ऐसे तुम्हारे doubts है उन पे ना, मैं एक अलग से वीडियो बना दूँगी तुम सबके doubts इखटे करके, ठीक है तुम लोग मुझे comment section में बता दे ना मैं इस पर एक अलग से वीडियो बना दूँगी यहाँ पर हम यह इस बारे में discuss नहीं करते की यह क्या होता है, वो क्या होता है हम सिधा teaching aptitude की ही बात करते ठीक है, तो 7-8 questions आता है important unit है, करते हैं आज की वीडियो स्टार्ट हम लोग teaching aptitude होता क्या है देखो यह दो words से मिलके बना है teaching और aptitude, यानी teaching plus aptitude ठीक है, teaching क्या होता है basically teaching is sharing of knowledge and experience, ठीक है मैं अपनी knowledge और experience आप लोगों के साथ share कर रही हूँ teacher होता कहों है, जिसको अपने आप लोगों से थोड़ी सी ज्यादा knowledge होती अपने subject matter में अपने subject ने वो expert होता है और अपनी बात वो communicate कर सकता है आप लोगों तक, ठीक है, अपनी बात वो पहुचा सकता है आप लोगों तक वहीं एक दूसरा इंसान है जिसको बहुत knowledge है, example of knowledge, बहुत कुछ पता है उसको, पूरा ज्यान का भंडार है उसके पास लेकिन वो अपनी बात तुम तक communicate नहीं कर पा रहा है या deliver नहीं कर पा रहा है, जो knowledge मेरे पास है, वो मैं आप लोगों तक share नहीं कर पा रही हूँ आपका teaching, teacher कौन होता है जो अपनी knowledge और experience दूसरों के साथ, जो ज़्यादा experience इंसान है, वो अपनी knowledge, कम experience लोगों के साथ share कर रहा है, ठीक है, aptitude क्यों होता है, basically it's a ability ठीक है, it's a ability to do something, it's a ability और a skill to do something, तो teaching aptitude हमारा क्या हो गया development of required ability and skill sets which are essential for a good teacher आया समझ, ठीक है it can be defined as engagement with learners to enable their understanding and application of knowledge, concepts and process, ठीक है ये सारा काम teacher का ही होता है, it's a social process जहां पर teacher influence करती है behavior किसका less experienced का, less experienced का, they can help them develop according to the needs of the society जिसके बस थोड़ा सजादा ग्यान है, ठीक है, more matured person, it's delivering the knowledge to the less matured person, that comes under the teaching aptitude, ये चीज़ तुमने समझ ली न, तुमें आधे से जादा teaching aptitude समझ आ गया, ठीक है इसके बहुत basic concepts है, जिनमें से questions आते हैं, देखो, साथ कि further classes में discuss करेंगे और कुछ आते हैं इसके nature और characteristics में से, उसमें से कैसे आ जोते हैं, वो हम आगे भी discuss करेंगे कि होता क्या है, उसमें से एकाथ question बन जाता है, और एकाथ question होता है, आपको आज़र teacher सोचना बढ़ता है, basically आपको classroom का scenario दे दिया जाता है, और भूल दिया जाता है कि अगर आपके पास ऐसा student आता है या कोई ऐसा student आता है, तो इस case में आप क्या करोगे, तो case studies type के questions भी ना teaching aptitude में से अच्छे से पूछे जाते हैं, और उनको solve करना बहुत easy होता है, अगर आप अपना brain इस तरीके से चलाल होगे ना, कि हाँ मैं एक बहुत अच्छा teacher हूँ, और एक particular situation पे अच्छा teacher क्या करेगा, तो ऐसी situation में आप ये बहुत अच्छे से concept ये teaching aptitude में काफी अच्छा score कर सकते हो guys, ठीक है तो चलता है हम अपनी अगली slide पे teaching is triadic in nature, ये सबसे पहला important concept है teaching aptitude का ठीक है, ये variables of teaching में भी आता है, ठीक है independent variable, dependent variable and intervening variable ये इस मेरा और भी variables होते हैं बाकी की तींचर और variables है जो important है, वो मैं तुम्हें detail में research aptitude में बढ़ाऊंगे, जब मैं उसके इंदर आपको types of variables बढ़ाऊंगी अभी teaching के point of view से यही दिन important है, जिसमें से काफी बार ये question पूझा जाता है कि teaching को triadic बोलते हैं पहले तो इसी पर question बन जाता है कि इसको क्या बोलते हैं, triadic बोलते हैं और बोलते हैं तो क्यों बोलते हैं ठीक है, इसको हम triadic in nature इसलिए बोलते हैं क्योंकि इसमें तीन variables है, पहला है independent variable जो की है आपका teacher, ठीक है दूसरा है आपका dependent variable जो की है आपका student ठीक है, जो की है student और तीसरा है intervening variable जो की होता है आपका syllabus ठीक है syllabus हो गया या फिर subject matter हो गया, ये सारी चीज़े आ जाती हैं आपकी variables में तीन चीज़े होती है, क्या teacher के बेना class चल सकती है, नहीं चल सकती है क्या student के बेना class चल सकती है नहीं चल सकती है, क्या syllabus के बेना मैं तुम्हें पढ़ा सकती हूँ, क्या मेरे पास कोई आज topic नहीं है, मेरे पास कोई content नहीं है deliver करने का तो क्या में तुम्हें पढ़ा सकती हूं नहीं पढ़ा सकती class किस तीन चीजों से चलती है इनहीं तीन चीजों से चलती है ठीक है इसलिए इसको हम triadic के nature भी बूलते हैं और भी variables आते हैं बट वो आगे हम अपनी further की classes में बढ़ेंगे अभी के लिए इतना important है triadic हम से विस बात के लिए बूलते हैं characteristics of teaching the main character of teaching is to provide guidance and training ठीक है guidance and training देता है teacher ठीक है interaction between a teacher and student teacher और student के बीच में interaction होता है जैसे आपने देखा होगा offline classes होती है उसके अंदर भी two-way communication चलता है ठीक है आज कल जो lecture method है वो काफी popular था talk and talk method बिट आज की डेट मेरा two-way communication जाना important है मैं भी अपनी वीडियो में आप लोगों से बूलती रहती हूं कि comment करूँ guys comment से मुझे क्या पता चलता है मुझे feedback मिल रहा है चाहे वो positive हो चाहे वो negative हो doesn't matter feedback is a feedback जब तक बच्चे बताएंगे नहीं उन्हें समझ आ रहा है या नहीं तब तक यहां पे मेरा इतना महनत करने का बाकी team का इतना महनत करने का कोई benefit नहीं है हमारा ultimate aim क्या है आप लोगों को समझ आना चाहिए आप लोगों का exam clear होना चाहिए continuous process obviously it is in art to give knowledge and science art और knowledge क्या art और science क्या होता है guys यह हम हर जगा देख लेते हैं कि it is in art as well as science बड़ यह होता क्या है देखो आठ कैसे यह कला है पढ़ाना एक कला है है ना वही मैंने आपको बोला कि अपनी बात communicate जो कर सकता है जो अपनी बात सही ढंग से deliver कर सके वो हो गई कला जो की एक teacher में होनी चाहिए ठीक है दूसरा क्या है science कैसे कुछ facts होते हैं कुछ principles होते हैं एक तरीका होता है पढ़ाने का है उसको follow करना पड़ता है ऐसी तो कुछ नहीं कि मैं आई और मैंने एकदम से तुम्हें a b c d सिखाई नहीं और मैं तुम्हें सिधा सिखा रही हूं कि बच्चों देखो c 80 cat होत बच्चों को यह तो पता नहीं इसको c renounce करते हैं इसको a renounce करते हैं और मैंने सिधा cat bat लिखना सिखा दिया मैंने तुम्हें sentence formation सिखा दिया ऐसे नहीं होता तो कुछ chips होते हैं जिनको follow करना पड़ता है इसलिए इसको science भी कहा जाता है ठीक है it encourages students to learn more and more in a formal as well as informal teaching is a communication of information to students in teaching teacher imparts information in an interesting way so that students can easily understand the information वही समझाने का तरीका बताने का तरीका levels of teaching बहुत ही important concept है बहुत बहुत important concept है almost हर बार ये exam में इसमें से question आता है ठीक है मतलब हर दूसरे attempt में हर बच्चा बोलता है कि इसमें से question आता है इतना important है ये इसको star mark कर लेना और अपने साथ ना guys notes बनाते रहना ठीक है ये presentations आप लोगों क्ले ही बनाई जाती है ताकि अब इनको पढ़ो और notes बनाओ self notes बहुत important है self notes के बिना तुम exam नहीं निकाल सकते कोई भी book refer कर लो कुछ भी कर लो मैं इस platform पर खड़ो कि यह नहीं बोलूँगी कि चार अलग अलग जगा की book खरीलो नहीं बेटर है reference levels अपने notes बनाओ और इसी तरीके से तुम्हारा exam crack हो सकता है ठीक है levels of teaching क्या ये पहली level जो है आपकी memory level ठीक है सबसे पहली level होती है memory level then comes your understanding level then at last it comes your reflective level ठीक है इसको एक एक करके हम discuss करते है होती क्या है इसका sequence याद कर ले ना memory level understanding level और reflective level ठीक है memory level of teaching it is a first and thoughtless level of teaching इसके अंदर क्या होता है ratification basically आपको सारे formula, laws, facts, figures ये जितनी भी सारी चीज़े आ जोती है ये आपके memory level में आ जोती है ठीक है आपने रटा वाया आपने दिमाग नहीं लगाया तो ये वही है memory level of teaching ठीक है it is considered to be the lowest level of teaching thinking ability कोई logic नहीं लगा रहे हो कोई दिमाग नहीं चल रहा है बस बोल रहे हो ठीक है जो रटा वाय वो सामने निकाल रहे हो that is memory level सबसे basic level की level of teaching यही होता है ठीक है next है guys आपकी understanding level of teaching understanding level को हम explanatory level of teaching भी बोलते हैं explanatory level of teaching भी बोलते है क्यों कि इसके अंदर बच्चा चीजों को explain करना सीख जाता है जो मैंने याद कि अभी तक मैं सिर्फ चीजों को रट रही थी कि हाँ ऐसा करने से इसे होता है सभी तक मुझे concept समझ नहीं आ रहे थे अब explanatory level में पहुझ गई हूं understanding level में पहुझ गई हूं तो हम मुझे चीजों को थोड़ा तो उसमें आग निकलता है और उसमें से धुआ निकलता है है यह हम candle चलाते है उसमें से धुआ निकलता है वही चीजे हमने अपने घर में एक छोटा सा example देखा और उसको हमने बाहर relate करा कहीं बड़ी आग लगी और उससे हमने relate करा ठीक है वही है आपकी understanding level ठीक है high quality of than one of the memory level memory level के बाद आती है second number पर आती है ठीक है और इसके अंदर ना चीजे बच्चा समझने लगता है ठीक है इसके बाद जो आती है वो आती है अपकी reflective level of teaching reflective level of teaching यह third number पर आती है highest level of teaching ठीक है involve the use of scientific methods to understand the problems इसमें बच्चा analyze और evaluate भी कर सकता है and can even create the new ideas यहां एक word लिखाए गाइस cognitive यह क्या होता है cognitive क्यों होता है cognitive का मतलब क्यों होता है cognition का मतलब होता है mental processing ठीक है जैसे मैं तुम्हें बोलूँ कि ABCD सुना तो कि तुम्हारा कोई दिमाग नहीं लग रहा है ठीक है जहां मैं बोलूँगी sentence form करके दिखाओ या यह Hindi में है इसको English में convert करके दिखाओ या कुछ भी ऐसा जहां तुम्हेरा brain का use हो रहा हो ठीक है that is mental processing memory level पे cognitive field theory नहीं होती cognition काम नहीं करता बट वहीं मैं इसकी understanding और reflective की बात करूँ reflective पर आपका cognitive होता है क्योंकि आपका brain analyze evaluate करता है नए ideas create करता है यह होता है आपका reflective level आज हम लोगों ने क्या पढ़ा basically guys आज हमने एक तुर टीचिंग स्टार्ट करा ठीक है थोड़ा सा basic पढ़ा एक्जाम में कितना आता है कितना important है वो सब पढ़ा दूसरा हमने levels of teaching पढ़ memory level, understanding level, reflective level आज की class नहीं की तक रखते है guys पहली class थी छोटा सा lecture रखते है ज्यादा लंबा नहीं रखते है ठीक है छोटे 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 lectures में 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 तुम्हारा सारा teaching after tutor पूरा paper वन ऐसी खदम करा दूंगे तुम में पता भी नहीं चलेगा ठीक है मिलते हैं हम अपनी अगली वीडियो में guys कैसी लगी आपको वीडियो और एसी complete सीरीज आपको चाहिए तो मुझे जरूर बताना comment section में मिलते हैं हम लोग अपनी अगली वीडियो में टेक केर रख बाए